व्यक्तिगत लड़ाई भारतीय जनता पार्टी का किसी हिंदुस्तानी से नहीं है। उसमें Nitish Kumar जी से व्यक्तिगत लड़ाई किस कैसे हो सकता है? ये एक पार्टी है, ये समूह है, ये गैंग नहीं है। कुछ लोग गैंग चलाते होंगे। Nitish Kumar जी का जो कथन है उनको तो धन्यवाद देना ही चाहिए। दो लाख इकसठ हजार करोड़ के बजट में जिस प्रदेश की हिस्सेदारी मात्र बत्तीस हजार करोड़ हो, तो ऐसे मुख्यमंत्री को तो बीस बार सुबह शाम रात उठते बैठते Nitish Kumar जी को, नरेंद्र मोदी जी को धन्यवाद देना चाहिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Bihar, मैं हूं आपके साथ असलम अब्बास। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar जब से एनडीए से अलग हुए हैं, कई मंचों पर वो महागठबंधन के दल को असमंजस की स्थिति में ला देते हैं, या कहें कि महागठबंधन के दलों को सोचने पर मजबूर कर देते हैं। कई बार खुले मंच पर मुख्यमंत्री Nitish Kumar भाजपा प्रेम को दिखाते रहे, दर्शाते रहे और एक बार फिर मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने अपने भाजपा प्रेम को मोतिहारी के केंद्रीय यूनिवर्सिटी में दिखाया है, जहां उन्होंने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए भाजपा नेताओं की तरफ इशारा करते हुए साफ-साफ कहा है कि ये लोग तो हमारे पुराने मित्र हैं, पुराने दोस्त हैं, मरने से पहले पहले तक हम नहीं भूल सकते हैं। इसी बात को लेकर अब राजनीतिक गलियारे में तरह-तरह के कयासों का दौर भी जारी हो गया है। इसी बात पर, इसी सवाल पर भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष ने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा है, व्यक्तिगत लड़ाई भाजपा की किसी से नहीं है और ये संबंध तो अच्छा है तो Nitish Kumar को धन्यवाद देना चाहिए। जिस तरीके से बिहार के बजट में साठ परसेंट से अधिक हिस्सा भारत सरकार का है, उसके लिए मुख्यमंत्री Nitish Kumar को बार-बार भाजपा नेताओं को धन्यवाद देना चाहिए। और दोस्ती का जो सवाल है, तो दोस्ती तो हम लोगों का कोई व्यक्तिगत झगड़ा और लड़ाई नहीं है, लेकिन जिस तरीके से बिहार में गुंडा राज स्थापित करने की कोशिश हो रही है, तुष्टिकरण की राजनीति हो रही है, उसके खिलाफ भाजपा लड़ती रहेगी और लड़ेगी। और दूसरे सवालों के जवाब में उन्होंने कहा है कि अब फिर से एनडीए में यानी भाजपा के साथ गठबंधन का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। सुनिए किस तरीके से Samrat Choudhary बोल रहे हैं।
नहीं नहीं, दोस्ती, दोस्ती व्यक्तिगत लड़ाई भारतीय जनता पार्टी का किसी हिंदुस्तानी से नहीं है। उसमें Nitish Kumar जी से व्यक्तिगत लड़ाई किस कैसे हो सकता है? भारतीय जनता पार्टी एक सिद्धांत से चलता है, ये एक पार्टी है, ये समूह है, ये गैंग नहीं है। कुछ लोग गैंग चलाते होंगे। भारतीय जनता पार्टी इस भारत को श्रेष्ठ करने के लिए कभी-कभी पार्टी को भी विलीन करने का काम उन्नीस सौ सतहत्तर में किया। इसलिए भाजपा के लिए सैद्धांतिक तौर पर स्पष्ट है कि देश के लिए कोई भी कुर्बानी भाजपा के कार्यकर्ता दे सकते। और Nitish Kumar जी का जो कथन है उनको तो धन्यवाद देना ही चाहिए। दो लाख इकसठ हजार करोड़ के बजट में जिस प्रदेश की हिस्सेदारी मात्र बत्तीस हजार करोड़ हो, तो ऐसे मुख्यमंत्री को तो बीस बार सुबह शाम रात उठते बैठते Nitish Kumar जी को, नरेंद्र मोदी जी को धन्यवाद देना चाहिए।
लग रहा है कि दोस्ती का हाथ बढ़ाया जा रहा है।
नहीं नहीं, दोस्ती में कोई इशू ही नहीं है, व्यक्तिगत झगड़ा कहाँ है?
राजनीतिक मुद्दे हैं, तुष्टिकरण Nitish Kumar जी करेंगे, भारतीय जनता पार्टी खुल के विरोध करेगी।
तो अभी आपने Samrat Choudhary को सुना है किस तरीके से मुख्यमंत्री Nitish Kumar के बारे में बोल रहे थे और जिस तरीके से उन्होंने Nitish Kumar की बातों को बार बार बोलते हैं, खास करके जिस तरीके के आर आक्रामकता का वो इस्तेमाल करते हैं, जिस तरीके से टारगेट रूप से बोलते हैं, उसको लेकर इस सवाल से आप खुद समझ सकते हैं कितना अभी भी कुछ न कुछ जरूर व्यक्तिगत रूप से संबंध अच्छे हैं। इस बात की पुख्ता सबूत Nitish Kumar के बयान से दे रहा है। तो दूसरी तरफ जिस तरीके से प्रदेश अध्यक्ष का बयान आया है उससे भी स्पष्ट होता है कि व्यक्तिगत सबके संबंध अच्छे हैं, राजनीतिक रूप से इस तरीके की बातें की जाती है। आप अपनी राय क्या रखते हैं मुख्यमंत्री के बयान के बाद Samrat Choudhary का आया बयान के बारे में हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। तब तक के लिए बने रहिए Live Bihar के साथ। आपका धन्यवाद।
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।